अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि लास्ट दोनों practicals आप लोगों ने बहुत अच्छे से लिख लिए होंगे और आपको समझ आ गए होंगे। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सपेरिमेंट नंबर थर्ड Pharmacognosy का, ठीक है। और इसकी इसकी हमारा जो टाइटल है वो है ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ aloe, ठीक है। एलो जिसका कॉमन नेम गवार गंदल है, ठीक है। अगर आप लोग उर्दू में लिखना चाहो आप लोग उर्दू में भी लिख सकते हो। इसके अलावा हम लोग एलो को एलोवेरा का नाम भी देते हैं, ठीक हो गया। फिर हम लोग बायोलॉजिकल सोर्स की बात करें तो हम लोग कहते हैं एलो बारबाडेंसिस से, ठीक है। हम लोग एलो बारबाडेंसिस से इसको ऑब्टेन करते हैं। फैमिली लिलिएसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। और अगर हम केमिकल क्लास की बात करें तो it belongs to glycoside chemical class, ठीक हो गया। इसके पार्ट यूज़ हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, या तो हम लोग इसकी ड्राइड जेल इस्तेमाल करते हैं या फिर लेटेक्स इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो उसका जूस होता है येलो कलर का, ठीक है। आप लोगों ने नोट किया होगा कि गवार गंदल या फिर आप लोग एलोवेरा की जिसकी बात कर रहे हो उसके बड़े बड़े लीव्स होते हैं, स्टेम लेस होता है, स्टेम नहीं होते। आप लोग लीव्स को जब कट करते हो तो उसके अंदर से वाइट कलर की जेल निकलती है, ठीक है। इसके अलावा उसके कॉर्नर से येलो कलर का एक लेटेक्स जो होता है वो सिक्रीट आउट हो रहा होता है, ठीक है। आप लोग कहते हो उस लेटेक्स को भी इस्तेमाल किया जाता है और ड्राइड जेल को भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो, दोनों का इस्तेमाल कर सकते हो। यूजेस की बात करते हो तो आप लोग कहते हो परगेटिव यानी कि कब्ज़ कुशा होता है, स्किन डिजीजेज यानी कि जिल्द अमराज, जिल्दी अमराज के लिए इस्तेमाल करते हो, वाउंड्स पे, ज़ख्मों पे लगाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। हेयर टॉनिक होता है यानी कि बालों का जो मर्ज़ कुशा होता है, ठीक है। यानी कि अगर आपको कोई भी ट्रीटमेंट चाहिए, लाइक अगर आप लोग बालों को मीन्स आप लोग सिल्क कर, सिल्की करना चाहते हो, उनको आप लोग डिफरेंट तरह से आप, आप उसका टेक्सचर चेंज करना चाहते हो, तो यानी कि मुख्तलिफ तरह की बीमारियों में हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। हेयर टॉनिक होते हैं। Burns by heat radiation and sun, अगर तो स्किन बर्न हो गई है, ठीक है, by heat radiation and sun, तो उसके लिए हम लोग एलोवेरा का इस्तेमाल करते हैं, राइट। अब ये हो गया हमारा जो हमारे पेन वर्क होगा, ठीक है। हम लोगों ने साइड पे एक लाइन लगाई, ऊपर हमने एक्सपेरिमेंट नंबर लिखा, नीचे उसका नाम लिखा और फिर हमने हेडिंग्स के साथ जो है हमने उसकी इंफॉर्मेशन लिख दी, ठीक है। हम लोगों ने एक्चुअली क्या देखना था कि हम लोग उसका पार्ट यूज़ कौन सा करते हैं और उसके अंदर कि वो उसकी केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट कौन से हैं। इसके साथ साथ आप लोग ये देखते हैं कि इसके अंदर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन कौन से हैं। इसके अंदर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं एलोइन एंड बारबालोइन, ठीक हो गया। अब इसके जो वाइट पेपर है उसकी बात कर लेते हैं। एक्सपेरिमेंट नंबर थर्ड के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, ठीक है, एक साइड पे आपने उसका पेन वर्क लिखा, उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पर आप क्या करते हो, पेंसिल के साथ आप दोनों साइडों पर मार्जिन लगाते हो, लाइन लगाते हो।
ऊपर मेंशन करते हो एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री और उसके नीचे आप चाहो तो आप लोग नीचे नाम लिखते हो ऑर्गेनोलेप्टिक एवेल्युएशन ऑफ एलो, ठीक हो गया। नीचे आप लोग उसकी पिक्चर लगा दोगे ताकि आपको डिटेक्शन में आसानी हो, आप लोगों को याद रहे कि इसके ग्रीन कलर के होते हैं, लीव्स होते हैं, स्टेमलेस होता है, ये बिल्कुल ग्राउंड पे लगा हुआ होता है, ठीक है। और हम लोग इसका कि कौन सा पार्ट यूज़ कर रहे हैं, ठीक हो गया। और इसके साथ साथ आप लोग यहाँ पे लेबल कर दोगे that it is the plant of aloe, ठीक है। चाहो तो आप लोग एलो लिख दो, चाहो तो आप लोग यहाँ पर एलो बारबाडेंसिस लिख दो, ठीक है, उसका बायोलॉजिकल सोर्स। इसका सैंपल आप लोग नहीं फिक्स कर सकते हो इसके साथ, क्योंकि इसका जो सैंपल है क्योंकि वहाँ हमारे पास ड्राइड फॉर्म में नहीं होता, ठीक है, यानी कि हम लोग उसको ड्राई करते हैं तो वो मीन काफ़ी टाइम टेकिंग होता है। आप लोग कहते हो आप लोग इसको फ्रेशली लगा नहीं सकते हो क्योंकि आपकी कॉपी ख़राब हो जाएगी, आप लोग इतना पिक्चर लगा देते हो वो इनफ होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेरिमेंट नंबर फोर की, जो कि है ऑर्गेनोलेप्टिक इवेलुएशन ऑफ सेना, ठीक है। सेना जिसको हम लोग सना मक्की कहते हैं, ठीक है, कॉमन नेम या फिर उर्दू में आप लोग कैसे लिखते हो सना मक्की, सेना होता है, ठीक है। आप लोग कहते हो सेना को या सना मक्की का बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, कैशिया एंगस्टिफोलिया या कैशिया एक्यूटिफोलिया, ठीक है, या फिर आप लोग लिखते हो टेनीवेली सेना, ठीक है, या अलेक्जेंड्रियन सेना। आप लोग टेनीवेली सेना या अलेक्जेंड्रियन सेना लिख दो, ठीक है, ये दोनों लिख दो, या फिर कैशिया एंगस्टिफोलिया, कैशिया एक्यूटिफोलिया, आप लोग ये लिख देते हो। Family, it belongs to Leguminosae family, chemical class glycosides, ठीक है, ये ग्लाइकोसाइड्स क्लास से बिलोंग करती है, केमिकल क्लास हो गई। और अगर हम लोग इसका पार्ट यूज़ की बात करें तो इसके हम लोग ड्राइड लीव्स इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स में sennosides A, B, C and D, इनका इस्तेमाल, ये हमारे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो हैं वो सेना में मौजूद होते हैं। Sennoside A, sennoside B, C and D, ये चारों के चारों आपस में सिर्फ एक एक ग्रुप के लिहाज से डिफरेंट होते हैं, ठीक है। फिर हम लोग बात कर लेते हैं यूजेस की। तो आप लोग कहते हो इसको एज अ कैथार्टिक इस्तेमाल करते हो, लेक्सेटिव इस्तेमाल करते हो या परगेटिव। मकसद इन तीनों का क्या होता है कि कब्ज़ कुशा है, एंटी कॉन्स्टिपेशन के तौर पर इस्तेमाल किए जा रहे हैं, लेकिन प्रिंसिपल इनका डिफरेंट होगा, ठीक है। अब हम लोग इसका ऑपोजिट साइड पे वाइट पेपर की बात कर लेते हैं। वाइट पेज जो है आपने साइड पे इसके लाइंस लगानी है, ठीक है। ऊपर आपने नाम लिखा एक्सपेरिमेंट नंबर फोर और इसके नीचे आप लोग टाइटल लिखोगे ex organoleptic evaluation of senna. फिर आप लोग इसका सैंपल किसी भी पैकेट के अंदर या थोड़ा सा सैंपल आप लोग प्लेस कर सकते हो। यहाँ पर लीव्स फिक्स किए गए हैं, ठीक है। आप लोगों ने यहाँ पे ड्राइड इसके लीव्स अवेलेबल होते हैं, इजीली अवेलेबल हैं, आप लोग ये ये इसके अंदर डाल सकते हो, ठीक है। और इसके साथ ये इसकी पिक्चर आ गई, ठीक है।
येलो कलर के फ्लावर्स हैं, ये इसके लीव्स हैं, ठीक है, आप लोग इसको इस्तेमाल करते हो। senna का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है, इसका कहवा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, हम लोग इसका कहवा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं अगर हम लोग इम्यूनिटी को बूस्ट अप करना चाह रहे हो, ठीक है। इसके साथ आप लोग लेबल कर दोगे that it is senna या सना मक्की, या फिर आप लोग इसका बायोलॉजिकल सोर्स मेंशन कर दो कि ये टेनुएली senna है, अलेक्जेंड्रियन senna है, या फिर ये कैशिया एंगस्टिफोलिया था, या फिर कैशिया एक्यूटिफोलिया। क्लियर हो गया। नेक्स्ट प्रैक्टिकल आपका एक्सपेरिमेंट नंबर फाइव और ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ Belladonna, ठीक है। Belladonna कॉमन नेम आप लोग Belladonna कहते हो या फिर डेडली नाइट शेड का नाम देते हो, ठीक है। डेडली नाइट शेड का कहा जाता है क्योंकि ये टॉक्सिक भी होता है, पॉइजनस है ये आपके लिए, ठीक है। मीन अगर आपकी, आप इसकी खुराक को कम ज़्यादा कर देते हो, ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हो, या फिर मीन इंटेंशनली या अनइंटेंशनली अगर तो इसकी खुराक ज़्यादा हो जाती है तो ये आपके लिए ख़तरनाक साबित होता है। फिर उर्दू नेम आप लोग इसको मकोई या माकू या मक्कू, मकू या माकू कहा जाता है इसको, ठीक है। या फिर इसके अलावा आप लोग इसको डेविल्स चेरीज़ का नाम भी देते हो, ठीक है। इंडिया में डेविल्स चेरीज़ का नाम दिया जाता है। बायोलॉजिकल सोर्स आप लोग कहते हो एट्रोपा Belladonna है, ठीक है। फैमिली इसकी सोलानेसी फैमिली से बिलोंग करता है ये, ठीक है। केमिकल क्लास ट्रोपेन अल्कलॉइड से बिलोंग करता है। ट्रोपेन अल्कलॉइड्स हम लोग क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर ट्रोपेन जो है, इसके अंदर जो, अ, इसकी कॉन्स्टिट्यूएंट्स के अंदर जो फंक्शनल ग्रुप है वो ट्रोपेन होता है, ठीक है। चूँकि आप लोगों की कॉपीज़ के अंदर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स के स्ट्रक्चर्स नहीं बनाए जाते, इस वजह से यहाँ पर मेंशन नहीं है। अदरवाइज इसके अंदर एट्रोपिन है या हायोसिन, हायोसाइमिन की बात करो तो उन सब के अंदर ट्रोपेन न्यूक्लियस मौजूद होता है, ठीक है। पार्ट जूस की बात करते हैं तो हम लोग इसके रूट्स इस्तेमाल करते हैं, हम लोग इसके फ्लावरिंग टॉप्स भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक हो गया। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात कर रहे हो तो आप लोग कहते हो एट्रोपिन, हायोसिन, हायोसाइमिन मौजूद होते हैं इसमें। यूजेस की बात करें कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं तो आप लोग कहते हो एंटी स्पाज्मोडिक है, ठीक है। स्पाज्म को जो मरोड़ होते हैं, मीन लाइक पेट में दर्द होता है, उसके, उसके इलाज के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नारकोटिक होता है ये, यानी कि नशा आवर है या फिर सीडेटिव सुकून आवर होता है, ठीक है। नींद आव-, नींद पैदा करेगा या फिर सुकून पैदा करेगा, ठीक है। अब इसके ऑपोजिट साइड पे वाइट पेपर पे हम लोग क्या लिखेंगे, आप लोगों ने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जिस साइड पे आपने एक्सपेरिमेंट नंबर फाइव लाइक यहाँ पे लिखा है, इसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पर आप लोग इसकी मीन पेंसिल वर्क करोगे, ठीक है। ये नहीं कि आपने एक्सपेरिमेंट की पीछे पिछली साइड पे लिखना है, ये गलती आप लोगों ने नहीं करनी। आप लोग पेन वर्क के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पर आप लोग ये चीज़ लिखोगे। वाइट पेज पर आप लोगों ने साइड पे मार्जिन्स लगाई पेंसिल के साथ, और इस पेपर के ऊपर आप लोग पेन, बॉल पेन या मार्कर का इस्तेमाल नहीं करते हो, सिर्फ पेंसिल का इस्तेमाल करते हो।
ऊपर आपने एक्सपेरिमेंट नंबर फाइव जो भी एक्सपेरिमेंट नंबर है वो लिखा, इसके नीचे आप लोग लाइन लगा के अपना टॉपिक लिख सकते हो। ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ Belladonna, आपने उसके सीड्स, सीड्स आपको इजीली अवेलेबल होंगे तो आप लोगों ने इसके सीड्स फिक्स कर दिए, ठीक है। और फिर बाद में आपने नीचे उसकी पिक्चर लगा दी। अगर तो आपको लाइक स्लाइड्स पर आपको दिखाया जाता है सैंपल कि कौन सी मीन कौन सा प्लांट ये रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आप लोगों को आइडिया हो कि हाँ जी ये प्लांट जो है ये Belladonna का है, ये इसके फ्लावरिंग टॉप्स हैं, फ्लावर्स हैं, ठीक है, और ये इसके सीड्स हैं, राइट। आज के practicals यहीं तक ही। नेक्स्ट टाइम हम लोग इंशाल्लाह सिक्स स्टार्ट करेंगे, ऑनवर्ड हम लोग सिक्स सेवन एट करेंगे। I hope कि आप लोगों को प्रैक्टिकल सही से समझ आ गए होंगे। अगर आपको फिर भी लिखने में कोई दिक्कत है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।